नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग पेपर जो 601 कोड है, कॉमन पेपर है, आप सभी स्टूडेंट का एक्सेप्ट मेटलर्जी, मेटलर्जी को छोड़कर, मेटलर्जी को छोड़कर, ठीक है, इसको छोड़कर इनका भी कोड जो है वो आपका 601 है। इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट का पेपर जो है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे इस पूरे वीडियो में, ठीक है। जो भी स्टूडेंट का backlog exam आपका 17 तारीख से है, सिक्स सेमेस्टर का 17 फरवरी से है, उन सभी के लिए वीडियो बहुत महत्वपूर्ण होने वाला और पहला एग्जाम ही आपका इंडस्ट्रियल का पेपर है, ठीक है। तो इंडस्ट्रियल में बहुत सारे स्टूडेंट का बैक लग जाता है, तो आपको अगर बैक ना लगे इस वीडियो पे आप जरूर पूरे बने रहिएगा। आपको टिप्स बता दूंगा कि कैसे पढ़ना है। आपका एग्जाम 17 को है ना, तो आज अगर 5 तारीख है ना, तो आपको कम से कम 12 दिन 11 दिन में आपको कितना तैयारी कर पाएंगे आप, ठीक है, आपको बता देंगे पूरा क्लियर, आप कितना अच्छा कर पाओगे। इस पूरे वीडियो को आप देखिएगा तो आप कम से कम, हम बता देते हैं, तो आप कम से कम 60% मार्क्स स्कोर कर जाओगे। 60 प्लस पेपर में, 80 का पेपर में से 60 प्लस स्कोर कर जाओगे अगर मेरा बात को फॉलो करिएगा तो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों तक। यहाँ पे जो आपको सिलेबस यहाँ पे मिलेगा क्लियर देखिएगा, सिंपली एकदम समझा देंगे, कट टू कट आपको लगेगा कि कुछ है ही नहीं इंडस्ट्रियल, ठीक है। प्रोडक्टिविटी का जो पेपर है, प्रोडक्टिविटी का जो टॉपिक है यहाँ पे स्टार्टिंग में, इसको आपको करके ही जाना है। इसमें से एक लॉन्ग क्वेश्चन दे देगा, ठीक है, पूछ देगा प्रोडक्शन प्रोडक्टिविटी क्या होता है, इंपॉर्टेंस पूछ देगा, ये पूरा लंबा वाला दे देगा सिलेबस से, ठीक है। ये आपको हो जाएगा 8 नंबर का क्वेश्चन। तो क्या अच्छा रहेगा ना इसको करने से, ठीक है। बताइएगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर, कमेंट सेक्शन में यानी ईमेल करके भी बताइएगा कि आपको अगर इस वीडियो से मदद मिलेगा तो ज़रूर बताइएगा, ठीक है। प्रोडक्टिविटी आप कर लेंगे, जो जो बता रहे हैं आप कर लीजिएगा। प्रोडक्टिविटी से पूरा क्वेश्चन कर लीजिएगा। इसमें से आप पूछ देगा प्रोडक्शन प्रोडक्टिविटी क्या होता है, या तो पूछ देगा कि पूरा क्वेश्चन, ठीक है, प्रोडक्शन प्रोडक्टिविटी क्या होता है और इंपॉर्टेंस ऑफ प्रोडक्टिविटी क्या है, फैक्टर्स अफेक्टिंग प्रोडक्टिविटी क्या क्या हो सकता है, ठीक है। फर्स्ट वाला बता दिए, फर्स्ट टॉपिक से इतना क्वेश्चन आएगा, आपको करके ही जाना है, ठीक है। अब अगर सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं, यानी सेकंड टॉपिक पे जो आते हैं plant layout and material handling से, इसमें से आपको कौन कौन सा चीज़ पढ़ के जाना ही जाना है। तो आपको बता दें कि जो स्टार्टिंग में है तो सबसे पहले यहाँ पे देखना फ्लो पैटर्न एक नाम का चीज़ होगा इंडस्ट्रियल का बुक में, ठीक है, उसको आपको करके जाना है, ठीक है। इसमें मेनली बताया गया कि प्लांट लेआउट और मटेरियल हैंडलिंग का फ्लो पैटर्न यानी फ्लो चार्ट कैसे बनता है उसके बारे में आपको क्या करना है, फ्लो पैटर्न करना है, उसी तरह से स्टेप्स करना है, steps in planning the layout of the of a new enterprise, इसको कर लेना है, ठीक है। आप अगर इसको नहीं भी करते हो तो इसको ज़रूर करिएगा, ठीक है, क्लियर बता रहे हैं।
और function and principle of material handling, इसको आपको जरूर करके जाना है, ठीक है। Function and principle of material handling, इसको जरूर करके जाना है यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। अब बात करें कि इसमें से कितना क्वेश्चन बनेंगे, आपका कम से कम चार क्वेश्चन इसमें से बन सकता है। चार में से आपका दो आ जाएगा तो बहुत अच्छा रहेगा, चार अगर करके जाइएगा तो बेटर है, ठीक है। इसमें से पूछ देगा बस डिफाइन, स्टार्टिंग में से definition of plant layout, objective of good plant layout, या प्रिंसिपल पूछ देगा प्लांट लेआउट क्या होता है, ठीक है। तो ये जो टॉपिक है आपका टू नंबर आपका इंपॉर्टेंट बहुत है, ठीक है। I M T important, इसको करके ही जाइएगा तो बेटर होगा आपके लिए। जो थर्ड वाला टॉपिक है वर्क स्टडी, इसमें से आपको कौन कौन सा चीज़ मेनली करके जाना है, तो आपको जो करके जाना है stop watch procedure of collecting time, ठीक है, इसको आप जरूर करके जाइएगा। टाइम स्टडी डाटा के वो स्टॉप वॉच के थ्रू हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, कलेक्ट कैसे करेंगे, उसके बारे में इसको करके जाइएगा, ठीक है। इंक्लूडिंग परफॉर्मेंस रेटिंग, इसको आप कर नहीं भी करिएगा तो कोई दिक्कत नहीं। वर्क सैम्पलिंग का एक एमसीक्यू का एमसी बोलते हैं, शॉर्ट नोट करके जाइएगा वर्क सैम्पलिंग क्या होता है, ठीक है। और मेनली जो चीज़ है स्टेप्स इन मेथड स्टडी, यहाँ पे देखो पा रहे होगे स्टेप्स इन मेथड स्टडी, ये आपका पूरा करके ही जाइएगा, ठीक है। इसमें से आपको कम से कम तीन क्वेश्चन करके जाइएगा वर्क स्टडी से। स्टार्टिंग से यहाँ से ले लेना, definition, concept and need of work study क्या, ऑब्जेक्टिव वर्क स्टडी या वर्क स्टडी मेजरमेंट, ये आया तो ठीक है, नहीं तो ये कंफर्म ही आएगा, आएगा ही। स्टेप्स इन मेथड स्टडी, ठीक है, इसको कर लीजिएगा। एक क्वेश्चन इसमें से, दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। यानी कम से कम इसमें से आपका चार क्वेश्चन रखा हुआ है, ठीक है। चार में से इसमें से भी दो क्वेश्चन जरूर आएगा, ठीक है, जरूर कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। अब अगर जो फोर्थ वाला है प्रोडक्शन प्लानिंग एंड कंट्रोल, इसमें से आप जरूर करके जाइएगा। आप मेरे पे विश्वास कीजिए, आपको बैक पेपर हम क्लियर करवा देंगे। जो आप इस वीडियो को देखिएगा, मेरा वीडियो को एकदम बैक पेपर क्लियर हो जाएगा, गारंटी मेरा है। बस जो जो बता रहा हूँ वो वो करके जाइएगा, ठीक है। इसमें से जो मेनली जो शॉर्ट नोट्स आता है आपका, रूटिंग क्या होता है, शेड्यूलिंग क्या होता है, लोडिंग क्या होता है, डिस्पैचिंग क्या होता है। इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप जरूर कॉपी में अपना लिखिएगा शॉर्ट नोट, लॉन्ग क्वेश्चन कौन कौन सा आ सकता है जो जो बता रहा है, ठीक है। Control definition and production control, इसको छोड़ दीजिएगा, ठीक है, इसको छोड़ दीजिएगा, ये नहीं है, ठीक है। जो जो कर रहे हैं डिस्पैचिंग तक कर लीजिएगा, ठीक है। और इसमें से definition, objective of PPC, function जरूर कर लीजिएगा इसको, ठीक है, यानी यहाँ तक आपको जरूर करना है। इसमें से फोर नंबर में से एक क्वेश्चन लॉन्ग आ सकता है, या तो आपका चार शॉर्ट नोट आ सकता है, ठीक है, क्लियर हो गया। फिफ्थ नंबर जो है यहाँ पे मटेरियल परचेज, इसमें से जो क्वेश्चन आएगा ये बता देता हूँ। इसमें से बस आप कर लीजिएगा रिसिप्ट क्या होता है, ठीक है, इश्यूज ऑफ मटेरियल क्या हो, क्या होते हैं वो सब कर लीजिएगा बस। इसमें ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आता है, ठीक है, इसमें से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आता है। फिफ्थ में से आप नहीं भी कीजिएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, फोर्थ तक आप कर लीजिएगा, फिफ्थ नहीं कीजिएगा कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, सिक्स नंबर में आप क्वालिटी कंट्रोल इसमें से करके ही जाइएगा, ठीक है। इसमें से ये जो तीनों लास्ट का है ना, तीनों लास्ट यानी काइजन फाइव एस और सिक्स सिग्मा, ठीक है, और ये जो कॉन्सेप्ट है ना, concept of definition of DQM, इसको आप करके ही जाइएगा। इसमें से बस एक क्वेश्चन बोल रहे हैं आप करके जाइएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन क्या है, ये पूरा जो यहाँ से यहाँ तक है ना, ये आपका मान लीजिए तीन क्वेश्चन है, ठीक है, पूरा तीन क्वेश्चन इसमें से उठ जाएगा। तो क्या लगता है आपको कि पेपर आप अगर इतना कर लीजिएगा तो पेपर आप इंडस्ट्रियल तो आपको आसानी से निकल जाएगा। आप भी बोल रहे हो कि हाँ भाई अब निकल जाएगा, ठीक है। इसको ज़रूर कर लीजिएगा, इसको आप करें चाहे नहीं करें पर इसको ज़रूर कर लीजिएगा। ये जो बताया ब्लू मार्क्स मार्क है यहाँ पे, यहाँ से यहाँ तक रेड में बता रहे हैं जो, इसको ज़रूर सिक्स चैप्टर से कर लीजिएगा। और जो सेवन चैप्टर से मैक्सिमम क्वेश्चन जो आता ही आता है, हर साल ही आता है, उसमें से जो है पेपर में वो आप देख लीजिए। यहाँ पे हमको बता दे रहे हैं, ये जो principle of management, fourteen principle, Henri Fayol theory, इसको कर लेना आप, ठीक है। फंक्शन मैनेजमेंट कर लेना, इसको प्लानिंग ऑर्गेनाइजिंग क्या होता है, फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट ज़रूर करके जाना आप, ठीक है। एक नंबर, एक क्वेश्चन यहाँ से, दूसरा क्वेश्चन यहाँ से, ठीक है। और, और एक चीज़, ये जो लेवल ऑफ मैनेजमेंट है ये आया हुआ है सिक्स सेमेस्टर का एग्जामिनेशन उन्नीस बाईस में, ठीक है। लेवल ऑफ मैनेजमेंट भी आप करके जाइएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, सेवन चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप ज़रूर कर लीजिएगा। दस दिन में, दस दिन में आपको कम से कम बीस क्वेश्चन नहीं याद होगा, पर डे कम से कम पाँच पाँचों क्वेश्चन याद कीजिएगा तो आराम से दस दिन में पचास क्वेश्चन याद हो जाएगा। करने के ऊपर डिपेंड है, करिएगा, हम जो बता रहे हैं आप करके जाइए, बा-, बाकी हो जाएगा, ठीक है। शॉर्ट नोट्स आप बता दें, शॉर्ट नोट जो आएगा आपका प्लानिंग से आ सकता है, ऑर्गेनाइजिंग क्या होता है शॉर्ट नोट, कोऑर्डिनेटिंग क्या होता है, डायरेक्टिंग क्या होता है, कंट्रोलिंग, डिसीजन मेकिंग, ये सब शॉर्ट नोट है, ठीक है। फोर्टीन प्रिंसिपल आप जरूर करके जाइएगा, आगे ज़्यादा नहीं बोलेंगे। इंपॉर्टेंट चैप्टर जो है आपका one two three four six and seven, इसमें से आपको करके ही जाना है करके, ठीक है। एट नंबर ऑर्गेनाइजेशन मैनेजमेंट में आपको करके क्या जाना है, इसमें से आप नहीं भी कीजिएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, पर वो देखिए ये जो लंबा क्वेश्चन है ना यहाँ पे टाइप्स ऑफ आगे तक, इसको आप कर लेंगे, ठीक है। इंडस्ट्रियल का बुक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल के थ्रू आपको मिल जाएगा, ठीक है। इंडस्ट्रियल का बुक एट चैप्टर पे आपको अगर आ जाए तो यहाँ पे देख पा रहे हो एट चैप्टर में मेनली जो होता है ना लाइन, ये कर लेना। लाइन स्टाफ क्या होता है, फंक्शन क्या होता है, प्रोजेक्ट टाइप क्या होता है, इसको जरूर करके जाना, ठीक है। और एक चीज़ बता दे रहे हैं, फॉर्म्स, ये जो है ना फॉर्म्स ऑफ ओनरशिप, प्रायोरिटीशिप, ये सब करके जाना आप, ठीक है। एट चैप्टर से कम से कम दो क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा, ठीक है। एट चैप्टर से कम से कम दो क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा, आप करके ही जाइएगा। ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट यानी नाइन चैप्टर से जो मैक्सिमम क्वेश्चन आता है वो आपको बता देते हैं। इसमें से आपको करना क्या है, definition, introduction and definition of functioning, staffing क्या होता है, ठीक है, फंक्शन, स्टाफिंग क्या होता है, एचआर क्या, और introduction to HR planning, recruitment and procedure, ये आता ही आता है, ठीक है। जो जो मार्क कर रहे हैं बस वो आता ही आता है, आपको करके ही जाना है। अब जो नेक्स्ट चीज़ है सेफ्टी मैनेजमेंट से आप कर लेंगे तो बेटर रहेगा, ठीक है। सेफ्टी मैनेजमेंट से पूछ देगा क्या क्या होता है यहाँ तक, प्रोसीड्यूर तक, ठीक है। और एक चीज़ इसमें क्या होता है कि सिंपल सा डेफिनेशन पूछ देगा कि intrinsic and extrinsic Maslow law theory of motivation, ये आता ही आता है। मास्लो लॉ जरूर कर लेंगे आप, Maslow law, Maslow theory of motivation जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। जो जो बताइए इसमें से कम से कम तीन क्वेश्चन आपको करके ही जाना है। अब जो टेन नंबर क्वेश्चन पे आपको आते हैं, टेन नंबर जो टॉपिक है आपको बता देते हैं। फाइनेंशियल मैनेजमेंट से आपको कम से कम ये जो बजट वाला सेक्शन है ना, इसको करके जाना है, इसको, ठीक है, लेबर बजट तक, यहाँ तक आपको करके ही जाना है। इसमें से एक टॉपिक कर लीजिएगा, क्वेश्चन एकदम आ ही आएगा, आएगा ही आएगा, ठीक है। टेन चैप्टर में से आपको ये क्वेश्चन करके ही जाना है, ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान में रखें। फाइनेंशियल मैनेजमेंट को कर लीजिएगा, थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, क्या दिक्कत है, ऑब्जेक्टिव और फंक्शन क्या होता है बस, और कुछ नहीं। इसमें से भी दो क्वेश्चन आप करके जाएंगे। आपको लग रहा होगा कि सिलेबस बता रहे हैं, पर ईजी सिलेबस है, उससे ज़्यादा हार्ड नहीं है। और चैप्टर नंबर इलेवन जो है इसको करके ही जाना है आपको, ठीक है। इसमें सबसे जो मेन क्वेश्चन आता है एंटरप्रेन्योर और प्रेन्योरशिप क्या होता है, ठीक है, ये जो फैक्टर इन्फ्लुएंसिंग एंटरप्रेन्योरशिप क्या होता है, और यानी समझो कि ये वाला पूरा यहाँ तक एक क्वेश्चन यहाँ से यहाँ तक पूछ देगा, आठ नंबर का या दस नंबर का पूछ देगा क्या होता है, ठीक है। तो इसको ज़रूर करके जाना आप। आठ नंबर का कम से कम क्वेश्चन ये पूछ देगा, इसको आप करके ही जाइएगा तो अच्छा रहेगा आपके लिए। तो आपको तो डाउट क्लियर हो गया होगा आई थिंक, जहाँ तक आपको बताएं हम, आपको डाउट क्लियर हो गया होगा। आपको जो मेनली जो कौन कौन से चैप्टर करना है, one two three four six seven eight nine, nine करके जाना है, और टेन इलेवन। आपको सारा टॉपिक में से कौन कौन सा टॉपिक मेन है वो सब कुछ बता दिए हम, ठीक है, सब कुछ बता दिए।
सबसे हाईएस्ट जो टॉपिक है आपका वन वन टू ज़रूर कर लीजिएगा, वन टू थ्री फोर यहाँ तक आपको करके जाना है। सेवन से आपको कम से कम इलेवन तक में आपको करके जाना है, तब आपका इंडस्ट्रियल निकलेगा सिक्सटी परसेंट प्लस, यानी सिक्सटी परसेंट अस्सी मार्क्स का हो ना अगर, तो साठ प्लस आप ला ही दीजिएगा, गारंटी मेरा है आपको अगर ये बता दे। और हाँ एक चीज़, अगर जिनको अगर डाउट है कि क्वेश्चन कैसे बनता है, क्वेश्चन नहीं पता है हमको कि टॉपिक्स हमको क्वेश्चन बना के दीजिए खुद से, ठीक है, और यूट्यूब पे आकर के डिस्प्ले करिए किस तरह से क्वेश्चन बनता है, कैसा कैसा क्वेश्चन आता है, तो आप हमारे इस वीडियो पे कम से कम आपको अगर सौ लाइक अगर आप कर देंगे तो हम क्वेश्चन बना के दे देंगे, ठीक है। खुद से क्वेश्चन डिस्प्ले करके बताएंगे, पर वो जो क्वेश्चन होगा वो आपका सैंपल से होगा, पर हम इतना बता देंगे कि वो सब इम्पोर्टेंट टाइप है और ये चीज़ हम बता देंगे, ठीक है। तो इस वीडियो को आपको अगर अच्छा लगा है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके एंड वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।